सो, आज का हमारा टॉपिक है पाइपलाइन। आज मैं आपको एक पाइपलाइन एक ऐसी चीज़ है जिसको अगर आपने समझ लिया तो आपकी ज़िंदगी डेफिनेटली बदलेगी। सो, आज की पर्पस क्या है ट्रेनिंग का? आपको आपके फाइनेंशियल गोल्स अचीव कराना जो भी ज़िंदगी में आप पाना चाहते हो जितनी इनकम तक पहुँचना चाहते हो उसको अचीव कराना। आपको लाइफ में आज़ादी देना ठीक है? जैसे हमारे आज़ादी का दिन पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी को है ना रिपब्लिक डे होता है एक पंद्रह अगस्त होता है हमारा इंडिपेंडेंस डे माना जाता है बट क्या हम सच में आज़ाद हैं? क्या हम सच में आज़ादी की ज़िंदगी जी रहे हैं? तो शायद जवाब आएगा नहीं। हम अभी भी कहीं ना कहीं एक ट्रैप में फंसे हुए हैं। आज़ाद हम तभी होएँगे जब हम फैमिली फाइनेंशियली फ्री होएँगे। ठीक है? आपके सारे सपने आपको अचीव कराना और ये सारी चीज़ें कनेक्ट आपके माइंडसेट से। जब तक आपके पास राइट माइंडसेट नहीं होगा, तब तक आप ज़िंदगी में वो चीज़ अचीव नहीं कर पाओगे। आपकी इस ट्रेनिंग का पर्पस आपको एक ऐसा पर्सन बिल्ड करना, आपको एक ऐसी पर्सनैलिटी, ऐसा माइंडसेट डेवलप करवाना, जो आने वाले टाइम में हज़ारों लाखों करोड़ों लोगों की लाइफ को इम्पेक्ट कर सके, हज़ारों लाखों करोड़ों लोगों की लाइफ में एक वैल्यू एड ऑन कर सके और उनकी लाइफ में भी एक बेटर चीज़ प्रोवाइड करवा सके। सो, सब अब आगे बढ़ते हैं हम कि एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ध्यान से समझेंगे। We have to understand important thing about earning money अगर हम पैसा कमाना चाहे पैसे के लिए चार चीज़ें जानना बड़ी ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़ अगर हमें पैसा हम सबसे पहले पैसा इतना कमाएँ जिससे हम अपने हर चीज़ को खरीद सके हमें सोचना ना पड़े। दूसरा वो पैसा बार बार आए। तीसरा वो पैसा सही रास्ते से आए। चौथा वो पैसा हमारे मरने के बाद भी आए जिससे हमारी फैमिली को हमारे जाने के बाद किसी के आगे हाथ ना फैलाने पड़े। पर एक सबसे बड़ी दिक्कत है अगर हम ऐसी लाइफ तक पहुँचना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले रैट रेस को छोड़ना पड़ेगा। हमें रैट रेस को एस्केप करना पड़ेगा। वो रैट रेस क्या है? पढ़ो लिखो नौकरी करो। नौकरी करके कोई करोड़पति अरबपति नहीं बनता भैया। इस दुनिया के सबसे अमीर इंसान आप सर्च करो। पहले मुझे लगता था नौकरी से लोग कामयाब होते हैं क्योंकि हमें एजुकेशन सिस्टम बचपन से ये चीज़ सिखाई जाती है। पर जब मैंने गूगल पे लिखा top ten richest person in the world, top fifty richest person in the world, top hundred richest person in the world, तो मुझे समझ आया यार एक भी बंदा नौकरी नहीं करता, एक भी बंदा डॉक्टर नहीं है, एक भी बंदा इंजीनियर नहीं है, दे ऑल आर बिजनेसमैन. नौकरी करके हम अमीर नहीं हो सकते, नौकरी करके हम एक, एक अपना गुजारा चला सकते हैं, जरूरतें पूरी कर सकते हैं। अब हमें पैसे के पीछे इतना दौड़ा दिया जाता है कि हमारा माइंडसेट कभी सोच ही नहीं पाता कि हम आगे कैसे बढ़े। ठीक है, हमें पैसे के लिए काम नहीं करना, हमें कुछ ऐसा करना है पैसा हमारे लिए काम करे। हम पैसे के पीछे ना दौड़े, पैसा हमारे पीछे दौड़े। ठीक है, और एक रैट रेस क्या है? गो टू स्कूल, अच्छे नंबर लाओ, अच्छे ग्रेड लाओ, उसके बाद नौकरी करो नौ से पाँच की, एक ही इनकम में सरवाइव करो, अपने ड्रीम्स के साथ कॉम्प्रोमाइज करो, चादर देख के पैर पसारो, हर सब कुछ किस्मत से मिलता है। जो गरीब पैदा होता है वो गरीब ही मरता है, वो कभी ज़िंदगी में बड़ा नहीं कर सकता। ज़िंदगी में कभी रिस्क नहीं लेना चाहिए, ज़िंदगी में कभी फेल नहीं होना चाहिए। हमें ये चीज़ें सिखाई जाती है। हमें जो स्कूल में चीज़ें सिखाई गई है ना सक्सेसफुल होने के लिए, वो चीज़ें बिल्कुल उल्टी हैं।
हमें स्कूल में सिखाया गया फेल नहीं होना, पर ज़िंदगी में गिर गिर के इंसान किसी काम को सीखता है। साइकिल चलाना आपने सीखा, गिर गिर के सीखा। हमें रिस्क लेने से डराया जाता है, कभी रिस्क नहीं लेना चाहिए, पर ज़िंदगी में तरक्की बिना रिस्क लिए होती नहीं। हमें सारी उल्टी चीज़ें सिखाई जाती है जो सक्सेस की तरफ़ में लेके हमें सिखाया जाता है, नौकरी करो, नौकरी से आप कामयाब होगे, पर नौकरी से इंसान कामयाब नहीं होता। हमें वो चीज़ चेंज करनी पड़ेगी। ये ट्रैप है बहुत तगड़ा, जो इस ट्रैप को ब्रेक कर देता है वो ही ज़िंदगी में कामयाब हो पाता है। If you want to escape the rat race, अगर आप एस्केप करना चाहते हो, इस रैट रेस से हटना चाहते हो, तो अपने ड्रीम्स को पूरा करना चाहते हो, तो वो नौकरी वाले माइंडसेट को आपको खत्म करना पड़ेगा, लेबर माइंडसेट को खत्म करना पड़ेगा। अब देखो, इस दुनिया में दो तरह की लाइफ है, एक मिडिल क्लास लाइफ, ये आपके सामने ही है, एक स्कूटर पे छह छह लोग बैठे, पाँच पाँच लोग बैठे हैं। एक रिच लाइफ है, ड्रीम लाइफ, ठीक है, जिसमें आपको पैसे की कोई दिक्कत नहीं है। आप बैठे हो दुबई और पैसा आपका हो ही जा रहा है, बिल्डअप हो ही जा रहा है। आप विच लाइफ you want, हर किसी से अगर आप पूछो ना डियर आप कौन सी लाइफ चाहते हो, तो कोई भी गरीब लाइफ नहीं जीना चाहता, पर काम वो वो कर रहा है जो गरीबी की तरफ़ जाता है। हमें इस चीज को समझना पड़ेगा डियर, दो तरह की इनकम इस दुनिया में होती है, एक होती है एक्टिव इनकम, एक होती है पैसिव इनकम। एक्टिव इनकम क्या होती है? जिसके लिए आपको रोज काम करना पड़ेगा तभी वो पैसा आपको आएगा। पैसिव इनकम क्या होती है? जिसमें आपने एक बार एक सिस्टम बिल्ड किया, मतलब आपके पास जमीन है, मैं एक बड़े अच्छे एग्जांपल से आपको समझाता हूँ। आपके पास एक जमीन है, दो ऑप्शन है आपके पास पैसा कमाने को इस जमीन से। पहला ऑप्शन, आप उसमें फसल उगाओ अनाज की, चार महीने उस पर काम करो, पाँच छह महीने फसल उगजे काट लो और उसको बेच के पैसा कमा लो, ठीक है। उसके बाद दोबारा कमाना है, दोबारा फसल उगाओ, और ये प्रोसेस आप पूरी जिंदगी करते रहो, पूरी जिंदगी बिजी रहो पैसा कमाने के लिए। दूसरा तरीका क्या है, आप उस जमीन के अंदर आम का बाग उगाओ, फल फ्रूट के पेड़ उगाओ, बाग लगा दो। पहले साल आपको कुछ नहीं आएगा, दूसरे साल कुछ नहीं आएगा, पर तीसरे साल आपको ना पानी देने की जरूरत, आपको सिर्फ हर साल सीजनल जो भी फ्रूट आएँगे आपको पैसा देंगे। आपने दो साल अच्छे से काम किया था, एक बार आम का बाग उगा दिया, अब वो सौ साल तक आपको आम देंगे, सौ साल तक आपको फल फ्रूट देंगे, जितने ही फल फ्रूट का आपने पेड़ लगाया। सीजनल लगा दिए, हर सीजन में पैसा देंगे आपको, चाहे सर्दी का है चाहे मानसून का है ना, चाहे वो आ, समर का सीजन है, गर्मियों का है। अब फायदा किसमें है? पूरी जिंदगी घिसते रहो पैसे के लिए, या जिंदगी में दो तीन साल एक बार ऐसा सिस्टम बिल्ड कर दो जो आपको पूरी जिंदगी पैसा दे। अमीर लोग यही करते हैं। मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाना चाहूँगा जो मैंने जब समझी थी ना, तो मेरी सोच बिल्कुल बदल गई थी। तब मेरे को समझ आया यार, अच्छा इसलिए अमीर लोग अमीर हैं और इसलिए गरीब लोग गरीब हैं। एक बार एक गाँव में दो दोस्त थे, पाब्लो और ब्रूनो।
दो दोस्त थे पाब्लो और ब्रूनो, ठीक है? दोनों बेरोजगार थे। वो जॉब ढूंढ रहे थे, एक अखबार में उन्होंने जॉब देखे, गाँव में नौकरी थी, वो गाँव में गए इंटरव्यू देने। वहाँ के सरपंच ने उन्हें बोला, देखो गाँव में पानी की दिक्कत रहती है, गाँव से दो किलोमीटर दूर एक नदी बहती है। तुम नदी में से एक बाल्टी पानी भर के लाओगे, एक बाल्टी के तुम्हें दस रुपए मिलेंगे। कितने मिलेंगे? दस रुपए मिलेंगे। ये स्टो, ये चीज़ मैं आपको ना अच्छे समझाता हूँ, ध्यान से देखना। उन्हें क्या बोला, आपको दस रुपए एक बाल्टी के मिलेंगे। दोनों काम पे लग गए अगले दिन से। दोनों एक दिन में दस बाल्टियाँ भरते थे। दोनों एक दिन में दस बाल्टियाँ भरते थे। ठीक है? और सौ रुपए कमाते थे एक दिन के। ऐसे करके दो साल निकल गए। जो ब्रूनो था ना, जो ब्रूनो था, उसको बड़ी टेंशन होने लगी। दो साल बाद एक मूवमेंट ऐसे ही ब्रूनो बड़ी टेंशन में रहने लगा। पाब्लो ने पूछा, यार तू इतनी टेंशन में क्यों है? उसने बोला, यार पाब्लो, एक काम करियो, तू ना शाम को मेरे घर आइयो, मैं तुझे बताऊँगा, यार एक बड़ी टेंशन है मेरे को खाई जाती है। उसने बोला, ठीक है, शाम को वो घर आया पाब्लो ब्रूनो के। तो ब्रूनो ने बताया, यार एक बात बता, अभी हम बाल्टियाँ भर रहे हैं, हमारे शरीर में जान है, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ेगी, हमारी बॉडी की ताकत कम हो जाएगी, हमारे शरीर में कम ताकत रहेगी। अभी हम दस बाल्टियाँ भर रहे हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, हमारी जिम्मेवारियाँ बढ़ेगी, हमारे बच्चों की शादी, हमारे बच, हमने घर भी लेना है, हमने कितना कुछ करना है। और जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ेगी, हमारी शरीर की स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। अभी हम दस बाल्टी भर रहे फिर आठ भरेंगे, फिर चार पे आ जाएँगे, फिर तीन पे आ जाएँगे। और कल भगवान ना करे हमारे साथ अगर कुछ हो गया, हम इस दुनिया में ना रहे, कोई बीमारी होगी, हम काम पे ना जा पाए, तब पैसा कैसे आएगा? तो हम तो एक ऐसा काम कर रहे हैं जिसके अंदर कोई सिक्योरिटी नहीं आने वाले कल की। हम पूरी ज़िंदगी फ्री नहीं हो सकते। उसने क्या सोचा? लॉन्ग टर्म सोचा। पावलो ने बोला, यार बात तो तेरी सही है तो अब करे क्या? ब्रूनो ने बोला, यार मेरे पास एक बहुत अच्छा आइडिया है। उसने बोला, आइडिया क्या है? कहते यार क्यों ना अपन दो किलोमीटर दूर पैदल जाते हैं, हम क्यों ना एक पाइपलाइन लगा लेते हैं जो सीधा गाँव तक पहुँचे, नदी से कनेक्ट हो गए। उसने बोला अच्छा यार ये तो बात सही है, पर इसके लिए तो यार फिर पाब्लो ने बोला, इसके लिए तो टाइम भी लगेगा और पैसा भी लगेगा थोड़ा बहुत, है ना, क्योंकि टूल्स खरीदने हैं खड्डा खोदने के लिए पाइपलाइन के, और पाइप भी खरीदनी है। तो ये कैसे आएगा? हम तो पूरा दिन बाल्टी भरते हैं। कहता, उसने बोला, यार एक बात, अब तो हम दस बाल्टियाँ भरते हैं, हम पाँच बाल्टियाँ भर लेंगे, थोड़ा कम कमा लेंगे। उसमें से दो बाल्टियों का जो पानी वो होगा पैसा, वो हम पाइपलाइन के स्टूल ले आने में ले आएँगे। मतलब पाँच बाल्टियाँ भरेंगे, जो पाँच बाल्टियों का टाइम बचेगा उसमें तो पाइपलाइन बनाएँगे, और जो पाँच बाल्टियों से में पचास रुपए आएँगे उसमें से बीस रुपए हम अपने बिज़नेस में लगाएँगे पाइपलाइन बनाने में।
तो पाब्लो ने क्या बोला, यार इससे तो हमारे पास सिर्फ़ तीस ही रुपए आएँगे एक दिन में, अभी तो हम सौ रुपए कमाते हैं। वो गधा आज के बारे में सोच रहा था। उसने बोला, यार आज मत सोच। ब्रूनो ने बोला, आज मत सोच, जब पाइपलाइन बन जाएगी, सोच एक दिन में हम कितनी बाल्टियाँ पानी दे सकते हैं और कितना पैसा कमा सकते हैं। जितना हम सालों में नहीं कमा रहे, एक दिन में कमा लेंगे, महीने में कमा लेंगे इतना पैसा। पर पाब्लो था मूड बुद्धि, उसको आज दिख रहा था, एक मिडिल क्लास फैमिली का इंसान ऐसी होता है, एवरेज पर्सन। वो नौकरी उसको बोल लो, वो ना बीस, मैं बहुत लोग आते हैं, हम उन्हें बिज़नेस अपॉर्चुनिटी देते हैं। वो पंद्रह हज़ार की नौकरी कर रहा है, दस हज़ार की नौकरी कर रहा है, आठ दस घंटे दे रहा है, उसे बोल भाई बिज़नेस कर ले, यहाँ से तू लाखों कमा सकता है, करोड़ों कमा। वो पता क्या बोलते हैं, मेरे पास टाइम नहीं है। सोच के देखो, वो दस घंटे दस हज़ार कमाने के लिए सीरियस है, पर जहाँ से लाखों आ सकता है उसके लिए उसके पास ना टाइम है, ना उसके पास अपने ऊपर कुछ लगाने के लिए कोई पैसा है। उसे ये नहीं पता, बेटा आज तो तू काम पे जा रहा है, कल भगवान ना करे तेरे साथ कुछ हो गया ना, तेरे घर वाले रोड पे आ जाएँगे, अगले महीने से कोई सैलरी नहीं देगा, तेरी जगह किसी और को रख लिया जाएगा। तो एक ऐसा काम कर रहा है जिसमें तू पीछे कुआँ आगे कुआँ पीछे खाई, कभी भी गिर सकता है, कोई सिक्योरिटी नहीं है। तेरी सैलरी से तेरा घर चल रहा है, कल भगवान ना करे तू काम पे नहीं गया तो सैलरी कहाँ से आएगी? ये तो सोचते ही नहीं लोग। पर ब्रूनो ये चीज सोच रहा था, पाब्लो नहीं सोच रहा था। उसने बोला ना ना यार, मैं तेरे साथ इस चीज में शामिल नहीं हूं, मैं तो दस बाल्टियां ही भरूँगा। उसने बोला ठीक है भाई, मेरे को तो करना है, क्योंकि जिंदगी में जिसको सफल होना है, जिसको बड़ा करना है जिंदगी में, वो किसी के कहने से नहीं रुकता। और जो गधा होता है वही दूसरों की बातों में आके अपना फ्यूचर खराब करता है। भाई साहब, ना आपका घर आपके दोस्त चलाएँगे, ना आपका रिश्तेदार आएगा। ये चीज मैंने पांच साल की उम्र में समझ ली जब मेरे फादर गुजरे थे। मेरा कोई चाचे ताऊ नहीं आए, कोई मेरे डैडी का दोस्त नहीं आया मेरे घर को चलाने के लिए। ठीक है, हमें पता है हमारे घर पे एक टाइम खाना बना, कोई हेल्प करने नहीं आया। वो तो किस्मत अच्छी थी जो मेरे मदर की नौकरी लगी जिससे घर चल गया। ठीक है, तो मैं आपको यही चीज बता रहा हूँ डियर, हमें आगे का सोचना है। ब्रूनो यही सोच रहा था। अब क्या हुआ, जो पाब्लो था वो एक दिन में सौ रुपए कमा रहा था, महीने के कितने हुए, तीस दिन महीना तीन हजार रुपए। और जो ब्रूनो था वो एक दिन के तीस रुपए कमा रहा था, वो कमा रहा था नौ सौ रुपए। अब एक आम इंसान को बोलो कि ज्यादा समझदार कौन है, तो आम इंसान पाब्लो को बोलेगा वो तीन हजार कमा रहा है, वो समझदार है। और इसको लोग बुरा बेवकूफ बोल रहे हैं, किन पाइपलाइन के चक्करों में पड़ गया, उसके घर वाले बोल रहे हैं, बाहर वाले सारे मजाक उड़ा रहे हैं। ब्रूनो को देख तीन हजार कमाता है, तू नौ सौ रुपए में धक्के खा रहा है, किन चक्करों में पड़ गया पाइपलाइन में, ये काम नहीं चलते, ये ऐसे हो जाएगा, ये वैसे हो जाएगा, ऐसे बोलते उसको। पर वो नहीं रुकता, एक साल निकल जाता है। अब एक साल में एक बहुत बड़ा गैप आता है। एक साल के अंदर जो पाब्लो था उसने टोटल कमाया छत्तीस हजार रुपए।
एक साल में छत्तीस हज़ार कमाया। और ब्रूनो ने कितना कमाया? 900 को अगर हम मल्टीप्लाई करें बारह से तो टोटल कितना बनता है? दस हज़ार आठ सौ रुपए। मैथ हो रहा है तेज मेरा, वैसे तैतीस नंबर आते थे। दस हज़ार आठ सौ रुपए उसने साल में कमाया, पावलो ने कमाया छत्तीस हज़ार रुपए। अब सामने वाला नॉर्मल पर्सन जो जिसकी सोच इतनी बड़ी, जिसको पता नहीं, प्रैक्टिकल नहीं सोचता, उसके लिए तो ब्रूनो, पावलो बड़ा सही है, छत्तीस हज़ार कमा गया। अब एक साल ऐसे निकल गया, अब जो पावलो था वो घर पे अच्छा अच्छा सामान ले आया, अच्छा उसका थोड़ा सा लाइफस्टाइल हो गया, ठीक है। पर ब्रूनो के घर, ब्रूनो के घर वाले उसको रोज गालियाँ दे रहे हैं, पर ब्रूनो को पता है कोई ना ये गालियाँ थोड़े टाइम के लिए, कल तालियाँ भी देंगे। अब दो साल निकल गए, दो साल बाद इसने कमा लिया कितना, बहत्तर हज़ार, और इसने कितना कमाया, बीस, बीस हुआ ना, इक्कीस हज़ार छह सौ रुपए, मतलब तीन गुना ज़्यादा कमा गया ये नौकरी से। पर ये लगा रहा। अब तीसरा साल आया, तीसरे साल फिर से अगर हम देखें, इसने कमाया करीब बत्तीस तैतीस हजार, बत्तीस एक हजार तीन साल में ब्रूनो ने, और इसने कितना कमाया तीन साल में, छत्तीस हजार और ऐड करे तो नाइन्टी एट थाउज़ेंड कुछ बनता है, नाइन्टी एट नहीं, एक लाख आठ हजार पे। अब पावलो ने कमाया एक लाख आठ हजार पे और इसने कमाया सिर्फ़ बत्तीस हजार पे। पर तीन साल बाद, तीन साल बाद क्या हुआ कि ब्रूनो का काम जो था पाइपलाइन वाला वो पूरा हो गया। तो जब काम पूरा हुआ, अब सबसे बड़ा फ़र्क क्या था, जैसी काम पूरा हुआ, अब जो ब्रूनो था उसने क्या करा, वो जहाँ पे दस बाल्टियाँ एक दिन में भर रहा था एक बंदा, जो दस बाल्टियाँ भर रहे थे वो, और महीने में कितनी बाल्टियाँ भर रही थी इस हिसाब से, तीन सौ, तीन सौ बाल्टियाँ एक महीने में भर रही थी, है ना। दस दिन की सौ होगी, तीस दिन की तीन सौ। अब तीन सौ बाल्टियाँ एक दिन में भरनी शुरू कर दी किसने, ब्रूनो ने। पाइपलाइन का काम पूरा हुआ, अब उसको क्या करना है, लोग आ रहे हैं, बाल्टी रख रहे हैं और भर रहे हैं, तीन सौ बाल्टी एक दिन में। अब जितना पाब्लो महीने में कमा रहा था, सॉरी हाँ पाब्लो महीने का कमा रहा था, ब्रूनो एक दिन का कमाने लग गया तीन हजार पे, महीने का कमाने लग गया नब्बे हजार रुपए। जितना उसने तीन साल में कमाया था उतना महीने में कमाने लग गया, उतना महीने का कमाने लग गया कौन, ब्रूनो। अब ब्रूनो यहाँ तक नहीं रुका, ब्रूनो ने क्या किया, एक गाँव से पाइपलाइन को दूसरे गाँव तक लेके गया, तीसरे गाँव तक लेके गया, लोगों को नौकरी पे रख लिया, उन्हें सैलरी पे रख लिया। अब जो ब्रूनो है वो आराम से अपनी फैमिली के, उनने बड़ा विला ले लिया, बड़ा घर ले लिया, फॉरेन कंट्री में ही बड़ा घर ले लिया, अपनी फॉरेन कंट्री में अपनी फैमिली को लेके घूम रहा है और उसकी पाइपलाइन पैसा कमा कमा के उसको दे रही है। उसने एक नेटवर्क रख लिया लोगों को, मतलब कि एक टीम बना ली, एक लोगों को नौकरी पे रख के एक स्टाफ रख ली, एक मैन पावर रख ली, वो मैन पावर काम कर रही है और वो ज़िंदगी भर कमाएगा। और जो यहाँ पे ये ब्रूनो है, जो पाब्लो है, ये आज भी बाल्टियाँ भर रहा है। अब मुझे बताओ समझदार किसको बोला जाएगा? समझदार ब्रूनो निकला क्योंकि वो आगे की सोच रहा था। तो डियर ऐसी है नौकरी और बिज़नेस। बिज़नेस में आपको दो तीन साल दब के मेहनत करनी है। एक बार सिस्टम तैयार होगा तो एक दिन में उतना कमाओगे जितना आप, जितना एक आम इंसान महीने का कमाता है। जो यार दोस्त आपको मना करेंगे, जो यार दोस्त मज़ाक उड़ाएँगे जब बिज़नेस करोगे, वो जितना महीने की नौकरी लेंगे ना उतना आप एक दिन का कमा रहे होगे। और यही चीज़ मेरे साथ हुई है। मेरी सात हज़ार चार सौ रुपए सैलरी थी एक टाइम महीने की, और मैं इस सिस्टम से बीस हज़ार रुपए एक दिन की इनकम तक पहुँचा हूँ। बीस हज़ार से ज़्यादा की एक दिन की इनकम रहती है मेरी सिस्टम से, क्योंकि मैंने एक पाइपलाइन क्रिएट करी, एक सिस्टम क्रिएट किया ऑल ओवर इंडिया में, पर टाइम लगा, ठीक है। तो अगर जो समझदार इंसान है वो ये चीज समझ गया होगा कि हमें पाइपलाइन लगानी चाहिए या अब ये क्वेश्चन का जवाब आप उनको दें। अभी आपने क्या करना है, जिन्होंने आपको वंडरफुल अपॉर्चुनिटी दिया उनको मैसेज करे कि पाइपलाइन लगाना अच्छा है या बकेट कैरी करना, बाल्टियाँ भरना। पाइपलाइन है तो पाइपलाइन मैसेज करे अभी जल्दी उनको, अपने स्पॉन्सर को जिन्होंने आपको वंडरफुल अपॉर्चुनिटी दिया, अभी उनको पाइपलाइन मैसेज करें, या जिनको पाइपलाइन नहीं बाल्टियाँ भरना ज्यादा सही लगा तो वो बाल्टी मैसेज करे। जल्दी फास्ट, जल्दी करे एक्टिविटी। यहाँ से मैं देखूँगा कि आप कितना एक्टिव होके समझ रहे हैं। समझदार इंसान तो समझ गया होगा, बाकी मूर्खों की इस दुनिया में कमी है ही नहीं। ओके, हमारे ना इंडिया में एक बड़ी दिक्कत है। दिक्कत पता क्या है, यहाँ थोड़ा बहुत पढ़ लिख जाते हैं ना, अपने आप को पता नहीं क्या समझने लग जाते हैं। जेब में धेला नहीं, और समझदार इतने बन जाएँगे, चाँद पे अंतरिक्ष यान यही भेजेंगे। मंगल ग्रह पे यही सबसे पहले पहुंचाएँगे रॉकेट। अल्ले पल्ले कुछ नहीं, एक ईगो, हमें सब पता है। अरे भाई पता होता तो ज़िंदगी झंड ना होए, है ना? तो पता होना बहुत ज़रूरी है, सही चीज़, है ना? स्कूल कॉलेज की नॉलेज एजुकेशन नहीं है, वो तो सिर्फ़ एकेडमिक एजुकेशन है। वेल्थ is hidden. अब यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो सक्सेस होती है ना वो हिडन होती है उस टाइम। जब आप मेहनत कर रहे हो ना किसी बिज़नेस में, आप लोग अभी देख रहे हैं आप इतना कुछ कमा नहीं रहे, अभी आपकी मेहनत चल रही है, पर वो ये नहीं देख रहे आपकी पाइपलाइन बन रही है भाई। जब पाइपलाइन का काम पूरा होगा ना, वो दिखती किसी को नहीं है वेल्थ, फिर जब बन जाती है दो साल तीन साल बाद, फिर लोग बोलते हैं इसकी किस्मत थी, लोग किस्मत बोलने लग जाते हैं। जब मैं कामयाब नहीं था लोग बोलते थे नालायक, अब मैं कामयाब हूं, लोग बोलते इसकी किस्मत थी। अरे भाई किस्मत थोड़ी थी, काम की है। अब ये सबसे बड़ी दिक्कत है, देखो हमारी जो अपब्रिंगिंग होती है ना, हमारी जो सोसाइटी है, हमारे जो टीचर, हमारा एजुकेशन सिस्टम है, यही हमें पुअर और मिडिल क्लास वाला माइंडसेट देता है। ठीक है, हमें इसको तोड़ना पड़ेगा। हमें यही बकेट मैन बनाता है, बाल्टी भरने वाला इंसान बनाता ही है। ये अगर ये एजुकेशन स्कूल कॉलेज में देने लग जाए ना, तो अगर आप पूछोगे ना सौ बच्चों से कि बच्चों बड़े होके क्या बनोगे, वो कोई नहीं बोलेगा मैं गुलाम बनूँगा, मैं नौकर बनूँगा। ये एजुकेशन हमें दी ही नहीं जाती, क्योंकि इसका सबसे बड़ा रीजन है कि मार्केट के अंदर कमज़ोर लोगों को कंट्रोल करना आसान है। जो डिपेंडेड लोग हैं, जो सेल्फ डिपेंडेंट लोग होते हैं, उन्हें कंट्रोल नहीं करा जा सकता। ठीक है, they never taught us how to build, how to make pipeline. और सबसे बड़ी बात पता क्या है, आप एक स्कूल में जाना, क्लास में जाना, उसमें बच्चों बड़े होके क्या बनोगे, कोई बनेगा मैं नौकरी करूँ, आईएएस बनूँगा, कोई बनेगा मैं डॉक्टर, मैं ये करूँगा, मैं सरकारी नौकरी लगूँगा, मैं ये लगूँगा, वो लगूँगा। कोई नहीं बोलता मैं बड़ा होके बड़ा बिजनेसमैन बनूँगा, मैं लोगों को रोज़गार दूँगा, मैं देश में करोड़ों अरबों रुपए का बिज़नेस का व्यापार खड़ा कर दूँगा, देश को अमीर बनाऊँगा। नहीं, उल्टा लोगों की एक्सपेक्टेशन है सरकार से, डिपेंडेड माइंडसेट। और सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, अगर कोई पर्सन करने लग जाता है ना अपना बिज़नेस, तो उसका इतना मज़ाक उड़ाते हैं। अगर कोई पर्सन बोलेगा मैं सिंगर बनने जाऊँगा, मैं क्रिकेटर बनूँगा, अगर कोई अपना बिज़नेस स्टार्ट करने की कोई बात कर देता है तो उसका इतना क्रिटिसाइज किया जाता है, उसको इतना डिमोटिवेट किया जाता है, उस बंदे का हौसला इतना तोड़ दिया जाता है अगर वो बड़ा करने की कोशिश करता है। क्योंकि एवरेज लोगों का एक बड़ा अच्छा रूल है, हम ना बनेंगे ना किसी को बनने देंगे। तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है। अब देखो एक सवाल है मेरा, अगर हमें कोई हेल्थ प्रॉब्लम होती है तो हम किससे इलाज कराने जाते हैं? अगर मेरे को बीमारी है, क्या मेरे मम्मी पापा मेरा इलाज कर पाएँगे? वो तभी कर सकते हैं अगर वो डॉक्टर हो।
हम डॉक्टर के पास जाएँगे उसी तरीके से। अगर हमारी लाइफ में पैसे की प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी हमें किसके पास जाना चाहिए? किससे एडवाइस लेनी चाहिए? जैसे अच्छी सेहत के लिए अच्छा डॉक्टर एडवाइस दे सकता है, वैसी कामयाब और अमीर होने के लिए, एक वेल्दी पर्सन बनने के लिए हमें ऐसे पर्सन की सुननी पड़ेगी जो वेल्दी हो। ठीक है, हमें सीखना पड़ेगा पैसा कैसे काम करता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, पैसा कभी भी बचाने से नहीं बढ़ता। एक बड़ी दिक्कत है हमारे मिडिल क्लास फैमिली, बचपन से हमें सेविंग माइंडसेट दिया जाता है, पैसा बचाओ पैसा बचाओ, लगाओ मत, नुकसान हो सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। पैसा बचाने से कोई अमीर नहीं होता, क्योंकि पैसे की वैल्यू हर साल कम होती है, हर साल महँगाई बढ़ रही है। जो एक लाख रुपए वो आने वाले टाइम में पिचानवे हज़ार की वैल्यू हो जाएगा एक साल दो साल बाद। जितना सामान आप एक लाख में इस साल खरीदते हो, अगले साल वो शायद एक लाख दस हज़ार में आएगा, एक लाख पाँच हज़ार में आएगा। हर साल पैसे की वैल्यू गिरती है, पर उस पैसे को अगर आप सही जगह इन्वेस्ट कर दो तो उस पैसे की वैल्यू बढ़ेगी। अगर आप गोल्ड खरीद लो, सिल्वर खरीद लो, गोल्ड चांदी खरीद लो, एसेट खरीद लो, प्रॉपर्टी खरीद लो, पर चक्कर पता क्या है, पैसा अकाउंट में सेव करने का माइंडसेट। पैसा कभी भी, जैसे कहता ना पैसे का पेड़ नहीं उगता, उगता है भाई, पैसा बोना पड़ता है तो पैसे का पेड़ उगेगा। आम का बीज बोओगे आम उगेगा, पैसा बोओगे तो पैसा उगेगा। तो दिक्कत क्या है, हमें इन्वेस्टिंग माइंडसेट ही नहीं दिया जाता, सेविंग माइंडसेट दिया जाता है। और आपको हमारे पेरेंट्स कब से जोड़ रहे हैं, हो गए करोड़पति, पर अगर वो उन पैसे को सही स्टॉक में लगाते, बड़ी बड़ी कंपनी बिजनेसेस में इन्वेस्ट करते, और वो बिजनेसेस आज बड़े बड़े लेवल पे पहुँच जाते। एक एमआरएफ कंपनी का नाम सुना होगा, हमारे पेरेंट्स के टाइम पे उनके कुछ भी शेयर नहीं थे आज से बीस तीस साल पहले, आज उनकी कीमत लाख में पहुँच चुकी है नियर, जो दो सौ तीन सौ रुपए के होते थे। सोचो उस टाइम अगर कुछ पैसा, एक विप्रो कंपनी है, एक बंदे ने विप्रो कंपनी के दस हज़ार रुपए के शेयर्स खरीदे थे, दस हज़ार रुपए इन्वेस्ट किया था, आपको पता आज वो कितने लाख, वो आज बंदा कई हज़ार करोड़ का मालिक है। आज वो दस हज़ार रुपए के शेयर कई हज़ार करोड़ रुपए के बन चुके हैं, और उसको हर साल छह करोड़ सात करोड़ से ज़्यादा शेयर का डिविडेंड आता है। कंपनी विप्रो कंपनी जो उसको पे करती है, साढ़े छह करोड़ रुपए साल के उसको फ्री में बैठे बैठे आते हैं, और जो उसके शेयर्स की वैल्यू है वो कई हज़ार करोड़ बन चुकी है आज, सिर्फ़ दस हज़ार रुपए से। वही चीज़ें हमें सिखाते ही नहीं, हमें बोलते रिस्क है भाई साहब, ज़िंदगी में तरक्की लेनी है तो रिस्क तो ले, रिस्क कहाँ नहीं है। आप पंद्रह साल स्कूल कॉलेज में लगाते हो, नौकरी लगेगी, रिस्क है नहीं रिस्क। आप घर से निकलते हो कोई एक्सीडेंट हो जाए, रिस्क नहीं है। कहाँ रिस्क नहीं है? किसान खेती करता है वहाँ रिस्क नहीं है। हम नौकरी करते हैं, कल हम मर गए कोई पैसा नहीं गया, ये रिस्क नहीं है। कहाँ रिस्क नहीं है डियर? हम ऐसी जगह तो रिस्क ले रहे हैं जहाँ कभी ज़िंदगी बनेगी नहीं, पर हम ऐसी जगह रिस्क लेने से डरते हैं जहाँ ज़िंदगी बहुत आगे बढ़ सकती है।
हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा। अब कई लोगों की सोच क्या है कि ज़्यादा पैसे की नौकरी आ गई ना तो बहुत अच्छा हाई पेइंग जॉब मिल जाए, मेरे को अच्छी सैलरी वाली नौकरी मिल जाए, तब मैं अपने ड्रीम पूरे कर लूँगा। तो डियर ये माइंड से निकाल दो, ये सिर्फ़ अंधविश्वास है। अगर आपको अपना टाइम देना पड़ रहा है पैसे कमाने के लिए तो आप कभी एक अच्छी ज़िंदगी नहीं जी सकते। क्योंकि टाइम ही तो है हमारे पास लाइफ को एंजॉय करने का, पर वो टाइम ही आप, आपको पता है, सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक मंडे के दिन पे आते हैं, मंडे के दिन सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक आते हैं। और आपको पता है मंडे और संडे की छुट्टी क्यों दी जाती है? क्योंकि लोग पागल हो जाएँगे काम कर करके, इसलिए एक दिन का गैप देते हैं कि बंदा पागल ना होए, ठीक है। पर टाइम अगर पैसे के लिए दिया जाए, क्योंकि आपका टाइम आपके पैसे से ज़्यादा वैल्यूएबल है, तो ऐसा कुछ करो, अभी दबा के टाइम दो, पर आने वाले टाइम में आपके पास टाइम फ्रीडम हो। एक रिसर्च हुई थी लोगों के ऊपर कि एक अच्छा लाइफ अच्छी इनकम, हेल्थ, एजुकेशन, उसी बंदे की कहते हैं those people are much happy, वो लोग ज़्यादा खुश हैं ज़िंदगी के अंदर जिनका लाइफस्टाइल उनके हाथ में, जिनकी इनकम उनके हाथ में, जिनकी ग्रोथ उनके हाथ में, जिनकी हेल्थ उनके हाथ में, जिनकी एजुकेशन उनके हाथ में। और ये चारों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ। जो लोग बोलते हैं पीपल से मनी डजेंट बाय हैप्पी, कई लोग ऐसे मिलेंगे अंतर्यामी, भाई साहब पैसा ही सब कुछ थोड़ी होता है, ज़्यादा पैसा कमा के क्या करेंगे। यही लोग दस दस बारह बारह घंटे पैसे के लिए काम करते हैं। मतलब जो लोग बोल रहे हैं कि पैसा सब कुछ नहीं होता, फिर तू काम क्यों कर रहा है बारह बारह घंटे, अपनी प्रॉपर्टी हमारे नाम करा दे, ये ते पैसा सब कुछ नहीं है, क्या करोगे साथ क्या जाएगा, क्या साथ लेके जाओगे। हाँ सच है ये बात, फिर तू करेगा क्या, मेरे को दे दे। आप में से अगर कोई ऐसा बंदा है तो मेरे नाम कर जो भाई, तुम्हारे नाम जो भी है, मेरे को तो चाहिए, ठीक है। तो मनी डजेंट बाय हैप्पीनेस ये सिर्फ़ एक <laughs> नालायकों की वाणी है। अगर आप पैसे की इज़्ज़त नहीं करते, पैसा भी आपकी इज़्ज़त नहीं करेगा। आपके सर्कल में दो लोग हैं, आप जिसकी इज़्ज़त करते हो वही आपकी इज़्ज़त करेगा, आप जिसकी नहीं करते वो नहीं करेगा। जो पैसे को मानते ही नहीं उसकी इज़्ज़त नहीं करते, तो पैसा भी उनके पास कभी नहीं आता। एक चीज बता दूँ, पैसा आपको रियल हैप्पीनेस देता है, क्योंकि पैसा आपको आजादी देता है और आजादी ही रियल हैप्पीनेस है, ठीक है। उन्नीस सौ चौदह सौ चालीस के अंदर ना बुक्स जो होती थी वो हाथ से लिखी जाती थी, तो कई कई साल लग जाते थे एक बुक लिखने में। 1940 में जोनास गुटनबर्ग ने प्रिंटिंग मशीन बनाई। इससे हुआ क्या कि हज़ारों घंटों का काम एक घंटे में होने लग गया और बड़े बड़े बिजनेसमैन सेम इस प्रिंटिंग मशीन की तरह काम करते। कैसे? वो लोग कभी अकेले काम नहीं करते। मेरी एक बहुत बड़ी बात बता रहा हूं आपको, याद रखना, काम करने से आप अमीर नहीं बनोगे, काम करवाने से आप अमीर बनोगे। जिस दिन आप काम करवाना शुरू कर दोगे, उस दिन आप अमीर बनोगे। जब तक खुद घिसते रहोगे, कभी अमीर नहीं हो सकते। ठीक है? They use peoples like printing machine बड़े बड़े बिजनेसमैन क्या करते हैं? कोई भी अकेला काम नहीं करता, वो लोगों से काम करवाता है, ना कि करता है। ठीक है? तो बिजनेसमैन गिव्स क्या करते हो? फिक्स सैलरी दे देते हैं और लोगों से काम करवाते हैं और हज़ारों घंटों का काम एक दिन में करवा लेते हैं। उनका टाइम खरीद के। टाइम बेच के आप अमीर नहीं होगे, टाइम खरीद के आप अमीर होते हो। हमने टाइम को लिवरेज करके। और ये अकेले कभी नहीं होता। सिंपल सी बात है, एक बिल्डिंग है, अगर उसको एक इंसान बना रहा है तो ज़्यादा टाइम लेगा या दस लोग बना रहे इकट्ठे मिलके तब ज़्यादा टाइम लेगा। कॉमन सेंस है, एक इंसान बनाएगा तो। अगर दस लोग उसी बिल्डिंग को बनाएँगे तो वो चीज़ बड़ी जल्दी हो जाएगी। और यही सबसे बड़ी चीज़ है, इसको बोलते हैं नेटवर्क। जब तक आपके पास खुद की मैन पावर, हर एक अमीर इंसान के पास खुद का नेटवर्क है। जब तक आप अमीर हो ही नहीं सकते जब तक आपके पास खुद का नेटवर्क ना हो। और आज सबसे बड़ा तरीका, सबसे बड़ा तरीका है पाइपलाइन क्रिएट करने का इंटरनेट। आज इंटरनेट 21वीं सदी का सबसे बड़ा तरीका है। आपको पता है 25 करोड़ लोग इंस्टाग्राम चला रहे हैं, 40 करोड़ से ज़्यादा लोग यूट्यूब पे एक्टिव रहते हैं, एक्टिव यूजर्स हैं ये। उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर अमेज़न का मालिक जेफ बेजोस को पता लग गया था आने वाले टाइम में इंटरनेट का हर कोई पार्ट होएगा, तो मैं इंटरनेट से रिलेटेड बिज़नेस शुरू करूँ, और आज वो अरबपति खरबपति है। क्योंकि बिज़नेस करने के लिए क्या चाहिए? मार्केट। मार्केट कौन है? आप ऐसी जगह कभी अपना शोरूम नहीं खोलोगे जंगलों में जहाँ कोई रहता ही नहीं, क्योंकि बिज़नेस चलता है लोगों में। आपको लोग चाहिए, लोगों में बिज़नेस चलता है और लोग ही अमीर बनाते हैं, लोग ही पैसा है। आपको ये ऐसी सर्विस प्रोडक्ट मार्केट के अंदर प्रोवाइड करो जो लोगों की ज़रूरत हो, तो आप करोड़ों रुपया कमा लोगे। हर बिजनेसमैन ने ऐसी किया। हम कपड़े पा रहे हैं, कपड़ा कोई बना रहा है, या हम वॉच पा रहे हैं, वॉच किसी ने, फ़ोन बना चला रहे हैं, किसी ने बनाया, और जो बनाया है वो कमा रहा है। आज इंटरनेट सबसे बड़ा टूल है करोड़ों रुपया बिल्ड करने का, ई पाइपलाइन क्रिएट करने का। ठीक है, अब यहाँ पे एक बड़ी वंडरफुल चीज है कि विन 23 कम्युनिटी आपकी हेल्प करेगी आपकी पाइपलाइन बिल्ड कराने में, एक वंडरफुल अपॉर्चुनिटी के थ्रू, जिसका हमें कोई नया आइडिया ढूँढने की ज़रूरत नहीं है कि हम क्या मार्केट में प्रोवाइड करें जो लोगों को पसंद हो। हमारे पास ऑलरेडी एक बना बनाया प्रोजेक्ट है, बस हमें नॉलेज लेनी है और लोगों को वो चीज प्रोवाइड करानी है। To live freedom life create, अगर आपको आजादी की जिंदगी जीना है तो एक चीज क्लियर कर लो डियर, आपको पैसिव इनकम जनरेट करनी पड़ेगी। पूरी जिंदगी घिसते रहोगे उस जिंदगी का कोई फायदा नहीं।
ठीक है? वर्ल्ड बेस्ट अपॉर्चुनिटी आपको को मिल रही है। बाकी बात करें इस अपॉर्चुनिटी की, पैंतालीस साल से पूरे वर्ल्ड में वर्क कर रही है। 160 से ज़्यादा देशों में ब्रांड स्टैब्लिश है, जिसका नाम है फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स। कई हज़ार ऑफ़िस है खुद के, बत्तीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का टर्नओवर है, ठीक है? फाउंडर है मिस्टर रेक्सर, इंडिया में तेईस साल से ज़्यादा हो चुके हैं, ठीक है? टॉप फाइव कंट्रीज़ की बात करें, करंटली नंबर वन चल रहा है जापान। जापान की पॉपुलेशन ही क्या है हमारे इंडिया के आगे, हम ऐसे चुटकियों में बीट कर सकते हैं, ठीक है? अब फॉरएवर के बिज़नेस प्लान थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। सो, सारा जो बिज़नेस है वो सीसी पे काउंट किया जाता है। सीसी क्या पॉइंट्स होते हैं जो फॉरएवर ने अपने प्रोडक्ट्स को दिए हुए अलग अलग पॉइंट्स दिए हुए हर प्रोडक्ट को, ठीक है? एक हज़ार पॉइंट का वन सीसी बनता है, दो हज़ार पॉइंट का दो सीसी बनता है। जो वन सीसी की वैल्यू अठारह से उन्नीस हज़ार पे बनती है, टू सीसी की वैल्यू छत्तीस से सैंतीस हज़ार पे बनती है। अब हमारी यहाँ पे शुरुआत कैसे होती है? हमारी सबसे पहले एक ऑनलाइन आईडी बनती है फ्री ऑफ़ कॉस्ट। हमें एक आईडी हमें मिल जाती है, एक बिज़नेस आईडी, और हमें हमें एक एक फाइव परसेंट का डिस्काउंट हमारी आईडी पे मिलता है और हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है फॉरएवर के बेस्ट प्रोडक्ट्स को यूज़ करने की। जैसे मार्केट में कितने 36 केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, लो क्वालिटी के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, वही हम फॉरएवर से यूज़ कर सकते हैं वर्ल्ड की फाइन क्वालिटी के प्रोडक्ट्स। जैसे एप्पल है, एप्पल चलाने का ज़्यादा मज़ा है या ओप्पो वीवो चलाने का ज़्यादा मज़ा है, ठीक है? तो वर्ल्ड की बेस्ट क्वालिटी के प्रोडक्ट्स यूज़ करने का मौका मिलता है। पर आप यहाँ पे खाली यूज़र बनने नहीं आए, हमें यहाँ पे बिज़नेस डेवलप करना है। तो बिज़नेस डेवलप करने के लिए लाइफ में एक बार अपना टू सीसी का बिज़नेस हमें करना होता है। जैसे हम टू सीसी कर लेते हैं, हम बन जाते हैं असिस्टेंट सुपरवाइजर, और असिस्टेंट सुपरवाइजर बन के दस से तीस हज़ार रुपये आप इजीली डेवलप कर पाते हो। और इसके बाद आपके पास अथॉरिटी आ जाती है पाइपलाइन बनाने की। अब आप अपनी पाइपलाइन क्रिएट कर सकते हो। कैसे? आप अपने साथ साथ और लोगों की भी हेल्प कर सकते हो इस अपॉर्चुनिटी का पार्ट बनने में। आप अपनी खुद की पाइपलाइन एक मैन पावर बिल्ड कर सकते हो, एक टीम डेवलप कर सकते हो। अब कई लोगों का ना नेगेटिव माइंडसेट होता है, सर क्या हमें मतलब कि लोगों के साथ बिज़नेस करना पड़ेगा, एक टीम बनानी पड़ेगी। भाई साहब, जहाँ है टीम वर्क वहीं है ड्रीम वर्क। जहाँ आप अकेले काम करोगे, अकेले कभी ज़िंदगी में बड़ा नहीं कर सकते। हर बिजनेसमैन के पास मैन पावर है, और अगर आपके पास मैन पावर नहीं, और सबसे बड़ी चीज़ बता दूँ, अगर आप अपनी मैन पावर नहीं बनाओगे ना, तो किसी की मैन पावर ज़रूर बनोगे, आप नौकरी करोगे। और इसमें अमीर कौन होगा? जिसने वो मैन पावर बनाई है। जहाँ पे भी आप नौकरी करते हो, सरकारी नौकरी करते हो, तो अमीर कौन हो रहे हैं? मंत्री, सरकार, जिनके अंडर वो डिपार्टमेंट आते हैं। अगर प्राइवेट नौकरी करोगे तो कौन अमीर होगा? बॉस। तो अपना नेटवर्क बिल्ड करो अगर अमीर होना है। पच्चीस सीसी का बिज़नेस करके बनते हो सुपरवाइजर। अब इसके अंदर ये होगा कैसे बिल्ड? ऑनलाइन करना आपको सिखाएँगे विन ट्वेंटी थ्री कम्युनिटी। वो है ना गाड़ी है, उसको चलाना कैसे, उसके लिए बैठे आपके साथ ट्रेनर। इसमें आपकी पूरी हेल्प की जाती है आपके बिज़नेस को बिल्ड करवाने में। बस आपको मेहनत करनी है, मेहनत करने के लिए तैयार होना, अपनी सोच को बदलने के लिए तैयार होना।
ठीक है? असिस्टेंट मैनेजर पिचहत्तर सीसी पे आप बनते हो, यहाँ पे पचास से सत्तर हज़ार रुपए तक आप इनकम डेवलप कर पाते हो। 120 सीसी पे आप बन जाते हो मैनेजर, जहाँ पे आपकी महीने की इनकम एक लाख हो जाती है। अब ये जो 120 सीसी आपको अकेले नहीं करना, फ़र्स्ट लेवल होता है टू सीसी जो खुद करना होता है, बाकी के जितने भी लेवल एक टीम के साथ होते हैं। वही बताया ना, एक बिल्डिंग को अकेले बनाओगे या एक एक दस लोगों के साथ बनाओगे तो वो जल्दी बनेगी। आप अकेले एक लाख का टर्नओवर कर सकते हो, पर एक लाख करोड़ का टर्नओवर आप अकेले नहीं कर सकते। अंबानी है, लगता है रिलायंस अकेले चला रहा है। नहीं, आप एक यूट्यूबर एक यूट्यूब चैनल अकेला नहीं चला रहा होता, उसके पास भी टीम होती है। एक बड़ा बिज़नेस कभी भी अकेले नहीं होता। अब नॉर्मल सी बात बताओ मेरे को, आपका शोरूम है कपड़े का, वो एक लाख रुपए कमा के दे रहा आपको आपको दस लाख कमाना है तो दस शोरूम खोलने पड़ेंगे, वो दस शोरूम आप अकेले थोड़ी हैंडल कर सकते हो, आपको एक टीम चाहिए। तो जितनी बड़ी टीम होगी, जितने, जितना बड़ा नेटवर्क हो उतना बड़ा आप इनकम जनरेट कर पाते हो। ये चीज़ अंडरस्टैंड करो, अमीर होने का यही रूल है। और यही चीज़ से हमें पीछे हटाया था, स्कूल कॉलेज में हमें इस चीज़ों से ही पीछे हटाया था। हमें सिखाया गया कॉम्पिटिशन करना, हमें सिखाया गया है लोगों को पीछे करके आगे बढ़ना, जबकि सफलता का सूत्र क्या है? सबको आगे बढ़ाना, सपोर्ट करना, मिलके चलना, यूनाइटेड होके चलना, तभी तरक्की होती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि पाइपलाइन बनाने का क्या बेनिफिट है। ये मिस्टर शैलेश सर है। शैलेश सर की बात करें, एक बहुत लो मिडिल क्लास फैमिली से सर बिलोंग करते थे, ठीक है, डेंटल इम्प्लांट का काम करते थे, शाम को एक फास्ट फ़ूड की रेडी भी लगाते थे, फास्ट फ़ूड की सोचो, ठीक है, मतलब फैम अकेले घर के लड़के सारा घर का खर्चा खुद ही चलाते थे, ठीक है। अपॉर्चुनिटी ज्वाइन करी दिसंबर 2016 के अंदर, इस प्लेटफॉर्म को देखा, स्टार्ट किया, एट मंथ्स के अंदर अपना मैनेजर लेवल कंप्लीट किया। और एक एक्टिवा पे चलने वाला इंसान, टू व्हीलर पे चलने वाला इंसान सिर्फ़ तेरह महीने के एफर्ट से मार्च 2018 के अंदर अपनी खुद की होंडा सिटी कार बाय करी, अपनी इनकम को नियर डेढ़ लाख पहुँचाया, ठीक है। आज एक अमेजिंग लाइफस्टाइल एंजॉय कर रहे हैं। और ये वो पर्सनैलिटी है जिसने मुझे फंसा दिया, मुझे इस बिज़नेस के अंदर फंसाया और करोड़पति बनवा दिया, ठीक है। इन्होंने मेरे को अपॉर्चुनिटी दी सताईस जनवरी 2017 में, इस अपॉर्चुनिटी में मैं आया इनके थ्रू, मैंने प्लेटफॉर्म को देखा, मैं समझ गया, मैंने प्रैक्टिकल सोचा। जब सोचा, देखो हमें इतना ज़्यादा भेड़ चाल में व्यस्त कर देते हैं, लकीर का फकीर बना देते हैं, हम सोचते ही नहीं। हमें सोचना ही तो है, सोचेंगे तभी हम आगे बढ़ पाएँगे। हम सोचते ही नहीं हम जो कर रहे हैं वहाँ पे क्या होगा आने वाले टाइम में। मैं एम ए कर रहा था, मास्टर्स कर रहा था, मैंने एक चीज सोची, लास्ट ईयर जो मास्टर्स करके उनका क्या बना, देखा सारी धक्के खा रहे हैं। वही है ना, चाय पी रही है, चाय में मक्खी गिर गई, देख के भी पी ले तो हमसे बड़ा गधा कोई नहीं। और ऐसे 99% लोग ऐसी गधे हैं, 99.9% लोग पता है जो कर रहे हैं लास्ट ईयर जो कर गया उसका कुछ नहीं बना, पर वो 15 साल पुरानी सोच लेके चल रहे हैं। उनने ना बीटेक करी थी, आज वो लाखों का पैकेज ले रहा है। ओ भाई 10 साल पहले करी होगी, चेक कर कितने लोग लग रहे हैं और कितनों को मिल रहा है।
चेक करो, अगर ना हुआ तो अगर तू ना लग पाया तो तेरे पास बैकअप प्लान क्या है? कुछ भी नहीं। तो मैंने अपनी डेढ़ साल की मास्टर छोड़ दी। मैं यार मैं उस जगह पे क्यों जाऊँ जहाँ पे आगे जाके गड्ढे में ही गिरना है। मैंने डेढ़ साल अपना बिज़नेस में लगाया, नौ महीने में इनकम पहुँची, नौ दस महीने मैनेजर बना, ठीक है। मेरे मदर है, स्टार्टिंग में सपोर्ट नहीं किया था, मैं कहा मैं एक साल का टाइम दे दो, मेरे को सोलह साल भी दिए ना पढ़ाई करने, एक साल मुझे मेरे अकॉर्डिंग चलने दो। एक साल भी पूरा नहीं हुआ था, इनकम सिक्स फिगर पहुँची, सोलह महीने में खुद की गाड़ी खरीदी, तेरह लाख रुपए की टॉप मॉडल स्कोडा रैपिड, और आज ये वंडरफुल टॉय मैं एंजॉय कर रहा हूँ। सिक्स
नामुमकिन जैसी कोई भी चीज नहीं। नामुमकिन जैसी कोई भी चीज नहीं। नामुमकिन जैसी
डियर इस वीडियो में मेरे को मत देखो, ये आपका फ्यूचर है। मैंने भी आप ही की तरह शुरू किया था। बहुत लोगों ने, मेरे दोस्तों ने बोला हम नहीं आएँगे तेरे, ना तू नहीं आएगा तो कोई और को बनाऊँगा, सिंपल सी बात है। आज टीम में साढ़े पांच सौ से ज्यादा लोग मैनेजर है। मैं तू नहीं बनेगा कोई और बनेगा, क्योंकि दो तरह के लोग हैं, एक आपको कामयाब होता हुआ देखेंगे कि आपके साथ कामयाब होएँगे। नॉर्मल सी बात है, सारे एप्पल थोड़ी चला रहे, पर एप्पल को फर्क थोड़ी पड़ता है, चलाने वाले भी हैं। अपना काम क्या है, रास्ता दिखाना, जे बनना है तो आजा, नहीं तो खा धक्के, आज नहीं तो तू कल आएगा।
कोई भी चीज नहीं, जो खुद ना बने वो कोई भी नसीब नहीं। मिलेगी मंजिल चाहे करीब नहीं, मैं हूँ दिल का अमीर भाई गरीब नहीं। कोई भी लकीर नहीं ऐसी जो कह दे तुझे तेरी तकदीर नहीं। हाँ, अगर हुई तेरी हार तो मान ले ये बात, बंदा तू ही जिम्मेदार कोई और नहीं। नए जमाने की है देखो नई रीत यही, जो कुछ चाहेगा तू वो भी पा जाएगा, तू जीत होगी तेरी, कर खुद पे यकीन।
अब जब मैंने मर्सिडीज बाय की थी ना, उस दिन मेरा सिस्टर का बर्थडे था बीस जनवरी को, और शायद इस बीस जनवरी को ही बहुत बड़ा बिग ब्लास्ट आपको देखने को मिलेगा, बहुत बड़ा। और मेरी सिस्टर ने कमिटमेंट की थी केक कटिंग के टाइम पे, आप वो वीडियो यूट्यूब पे आपको मिल जाएगी, उस पे इंस्टा पे मिल जाएगी मेरे, और देख लेना क्या कमिटमेंट है, वो इस बीस जनवरी को पूरी हो सकती है, मतलब हो जाएगी सौ परसेंट, ठीक है। तो बहुत कुछ बड़ा होने वाला है। तो आप भी आने वाले टाइम में अपने पेरेंट्स के बर्थडे पे बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स करो, अपने फैमिली मेंबर्स के बर्थडे पे।
पानी हो कम कंकर से निकाल, एड़ी का पसीना अपने सुर से निकाल। बस कर बातचीत, रात गई भी, तेरे सामने सवेरा, तेरे सामने है जीत। जीत।
सो डियर सेम फ्यूचर आपका है, ठीक है? कल आने वाले टाइम में आप भी ये सारी चीजें अचीव करेंगे। बाकी देखो, जितना बड़ा सपना होगा उतनी बड़ी तकलीफें भी होंगी। बहुत लोग बोलते हैं सर शुरू तो कर रहा हूँ, घर वाले साथ नहीं दे रहे, सर आ, मैंने ना शुरू किया, मेरे दोस्तों ने मेरा मजाक उड़ा दिया। कोई दिक्कत नहीं है यार, वो टेम्परेरी है, वो आज के लिए है। आज कहते हैं अगर मंजिलें बड़ी हो ना तो रास्तों की परवाह नहीं करते, और जितनी बड़ी तकलीफें होंगी कामयाबी भी उतनी ही बड़ी होगी। ये छोटी सी रील और देखिएगा। ऐसे मैंने शुरू किया था अकेले सफर।
उसके सपने थे बड़े, उससे खुद पे था यकीन, कोई और नहीं था वो मोटिवेशन की मशीन। शुरू किया जब सफर, उसके साथ था हुनर, था वो सेल्फ मोटिवेटेड, अपने सपनों की फिक्र। गया एक सेमिनार में जहाँ लोग सारे मैड, उसने पढ़ी थी किताब रिच डैड पुअर डैड। सब उड़ाते थे मजाक, लोग करने लगे पोक, उसके पैशन का सबने बनाया कोई जोक। घर वाले थे नाराज देख उसका ये अंदाज, रिश्तेदारों ने भी उसकी दबा दी फिर आवाज। जिनकी बातों पे यकीन तुझे छोड़ जाएंगे, देखे सपने जो तूने उससे तोड़ जाएंगे। फिर जोर से वो रोया, उसकी आंखों में नमी, उसकी जेब थी खाली उससे पैसों की कमी, हो गया वो परेशान अपने बालों को नोच। कुछ लोग आए साथ जिनकी बड़ी थी सोच, फिर हो गया शुरू जीतने का सिलसिला। पहले लोग थे दो चार, फिर बनाया काफिला। उसकी आंखों में थी आग, उसकी बातों में तेजाब। जब क्रेज बढ़ा उसका आया जनता का सैलाब। देखते ही देखते काफी लोग जुड़ गए, जो ना करते थे यकीन उनके होश उड़ गए। फिर बाइक भी आई और आई फिर कार, उसको हल्के में लेते थे उसके सारे रिश्तेदार। उसकी बातें असरदार है, वो बंदा दमदार है, वो यारों का यार, लोगों से वफादार। इतने सालों में वो खुद को इम्प्रूव कर चुका है, जो करते थे बकवास उनको प्रूव कर चुका है। अब ना आंखों में नमी ना है पैसों की कमी, उसकी नजरें आसमान पे नीचे पैरों के जमी। उसने किया था, तुम भी रखो सपनों पे यकीन, तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ मोटिवेशन की मशीन।
बाकी डियर कैसे होगा इसकी मैं आपके साथ हूँ, ठीक है। बाकी मेहनत करेंगे मिलके, और कहते जितनी जिंदगी निकल गई चली गई, एक साल दब के मेरे को दे दो, एक साल बाद देखना आपकी लाइफ भी टोटली चेंज होएगी। अब आपके पास दो चॉइस है डियर, आप अपनी पाइपलाइन बनाओ या किसी और की पाइपलाइन बनाओ। कामयाब लोग अपने फैसले से दुनिया बदल देते हैं और नाकामयाब लोग दुनिया के डर से फैसले बदल देते हैं, ठीक है। हमारे टाइम पे तो ऑफलाइन काम होता था, आपने वीडियो में देखा ना हमने कैसे स्ट्रगल किया उस टाइम पर। अब तो ऑनलाइन है, घर पे बैठ के सारी चीजें डेवलप कर पाते हो आप। अब तो सिस्टम बहुत आसान हो गया, ठीक है। बस ये है कि आपके अंदर जिद जुनून होनी चाहिए। मैं एक चीज बोलता हूँ, इंसान गरीब वो नहीं है जिसके पास पैसा नहीं है, गरीब वो है जिसके पास सपने नहीं है। उससे बड़ा गरीब इंसान इस दुनिया में कोई नहीं। कहते हैं कि मेहनत करने वालों को वो सब कुछ मिलता है, ठीक है, जो वो चाहते हैं, और एक्सक्यूज बनाने वालों को वो सब कुछ खो देते हैं जो वो पा सकते थे, ठीक है। बाकी मेहनत करो, मैं आपके साथ हूँ। कैसे होगा इसकी टेंशन नहीं लेनी, कंफर्ट जोन को छोड़ो, जंप लो एक, तभी ग्रोथ मिलेगी, ठीक है। चांद तारों के हो जो खुद मोहताज, उम्मीद करो ना उनसे उजालों की, और बंद आंखों से ऐसा काम करो कि आंख खुल जाए आंख वालों की। बाकी don't worry, कहीं भी दिक्कत है प्रदीप शर्मा आपके साथ है। मैं कर सकता हूं तो करवा भी सकता हूं, और मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हो। बाकी do your best, सीखते रहे, आगे बढ़ते रहे और जीतते रहे। Always remember we are born to win. और जिन्होंने आपको ये वंडरफुल सिस्टम दिया है, जिन्होंने आपको ट्रेनिंग अटेंड करवाई, जिन्होंने आपको ये अपॉर्चुनिटी दी है, उनको भी thank you बोलिएगा, स्पेशल कॉल करके thank you बोलिएगा, thank you so much sir इतनी वंडरफुल सिस्टम प्रोवाइड करने के लिए। एंड मैं डेफिनेटली आने वाले टाइम के अंदर।